Hello students, Prepare IAS coaching में आपका स्वागत है। हम लोग आज से नया जो इनिशिएटिव है उसको शुरू करेंगे। इस नए इनिशिएटिव में हम आपसे चर्चा करेंगे रिगार्डिंग मेंस आंसर राइटिंग। और इसमें हम मेंस के आंसर राइटिंग पर फोकस करेंगे कि डेली आपको जो क्वेश्चंस हम देते आ रहे हैं इतने दिनों से, उनकी मेंस की राइटिंग कैसे की जाए। उनके इश्यूज़ कई बार बच्चों ने मुझसे कहा है कि सर कैसे लिखें और क्या लिखें, ये समझ नहीं आ रहा है। तो इसलिए हमने इस एरिया को कवर करने का विचार किया। तो अब से हम डेली बेसिस पर आपको क्वेश्चंस डिस्कस करके भी देंगे। आज पहला लेक्चर है इस संदर्भ में, इसको आप लोग देखें, समझिए और अपने रिव्यूज़ दीजिए कि किस तरीके से ये जो आपको मेंस के आंसर लिखने का तरीका बताया जा रहा है, इसमें आपको कितनी चीज़ों में हेल्प हो रही है, या अगर आपके कोई सजेशंस हैं तो वो आप भी दे सकते हैं। ठीक है, तो आज जो क्वेश्चन हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो क्वेश्चन बेसिकली मैंने आपको पोस्ट भी कर दिया है पहले से। वो क्वेश्चन है कि <clears throat> give a brief insight of Indo China border dispute, also discuss India's strategy to tackle it along with global implications. ये पेपर टू I R का क्वेश्चन है। ठीक है, आपने देखा होगा इधर हाल फिलहाल में चाइना के साथ डेली आप न्यूज़ में देख रहे होंगे कि भारत और चीन की सीमा का विवाद बढ़ता जा रहा है, डेली होता जा रहा है। कुछ एरियाज़ में चीन की सेनाएं बढ़ती जा रही हैं। उसी को लेकर के ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया है कि आपको बताना है इस क्वेश्चन में, अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे, अब आप देखिए कि मेंस का आंसर अगर लिखना है आपको तो सबसे पहले क्वेश्चन के की एरियाज पर फोकस करिए। देखिए कि क्वेश्चन में कौन से कीवर्ड्स इस्तेमाल किए गए हैं, कौन से मुख्य शब्द इस्तेमाल किए गए हैं। तो अगर हम इस क्वेश्चन के कीवर्ड्स को देखें तो सबसे पहला कीवर्ड है इंडो चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट। ठीक है, तो पहला फोकस क्या है, क्वेश्चन सबसे पहले क्या जानना चाह रहा है, इंडो चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट। और दूसरी चीज जो जानना चाह रहा है वो है इंडिया की स्ट्रेटजी इसको टैकल करने के लिए। और तीसरी चीज इसमें जो जानना चाह रहा है वो है ग्लोबल इम्प्लीकेशंस। तो बेसिकली ये क्वेश्चन तीन मेजर पिलर्स पर बेस्ड है। आपको बताना है कि भारत और चीन के बॉर्डर में के डिस्प्यूट्स में अभी क्या-क्या हुआ है, इसका एक इंसाइट देना है, इसकी एक इंफॉर्मेशन देनी है। इसके बाद आपको ये बताना है कि भारत की इन विवादों को लेकर के क्या रणनीति है, और उसके बाद बताना है कि इस तरीके के विवाद के भारत की छवि पर और भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय इम्प्लीकेशंस क्या हो सकते हैं, अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव क्या हो सकते हैं। ठीक है, तो ये एक ब्रीफ तरीका है। इस, इससे हमें ये पता चल गया कि हमें तीन चीज़ों पर इस पर फोकस करना है। तो हमने सबसे पहले इस क्वेश्चन के कीवर्ड समझ लिए, अब हम इसके इंट्रोडक्शन पर जाएंगे। ठीक है, जो क्वेश्चन का इंट्रोडक्शन होगा उस इंट्रोडक्शन में हम सबसे पहले ये कोशिश करेंगे कि हम देखें कि आ, मोटे तौर पर क्या आइडिया रहा है इस इंडो चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट को लेकर के। तो अब आप इसमें सबसे पहले जो मेंशन कर सकते हैं वो है एलएसी का, ठीक है, इंट्रोडक्शन की मैं बात कर रहा हूं, अभी आपको इंट्रोडक्शन में लिखना है। तो इंट्रोडक्शन में आप बताइए कि भारत और चीन के बीच में एक एलएसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, जो लगभग तीन हजार चार सौ अड़तालीस, तीन हजार चार सौ अड़तालीस नहीं सॉरी चार सौ अट्ठासी, फोर एटी एट किलोमीटर लंबी है। ठीक है, वास्तव में जो विवाद है वो इसी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर है। ठीक है, यहाँ पर क्या है कि अभी आज की स्थिति ये है कि दोनों साइड इंडिया, इंडिया और चाइना अपने अपने एरियाज में, अपने अपने एलएसी के एरिया में ही मिलिट्री कंस्ट्रक्शंस कर रहे हैं, अलग-अलग तरीके से रोड्स बना रहे हैं, उनके रहने के लिए बंकर्स बना रहे हैं, उनके रहने के लिए बाकी इंतजाम कर रहे हैं, सेना के हथियार इकट्ठे किए जा रहे हैं। तो एक्टिविटीज़ जो हैं वो एलएसी के दोनों तरफ दोनों कंट्रीज फॉलो कर रहे हैं। ठीक है, तो इंट्रोडक्शन में आपको ये बताना है कि भारत, शुरुआत तो आप यहीं से कर सकते हैं। देखिए पहली चीज़ ये बहुत क्लियर समझिएगा, these are not the model answers, okay, these are just suggestions to frame your answers well. ठीक है, यहाँ पर हम आपको मॉडल आंसर नहीं दे रहे हैं, यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से आप अपने आंसर को अच्छा बना सकते हैं। ठीक है, तो अब जो है, आ, इसमें हम सबसे पहले जब इंट्रोडक्शन में शुरुआत करते हैं तो हम एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देते हैं कि स्थितियां क्या हैं, और उन स्थितियों को बताने के लिए हम बता सकते हैं कि इंडिया और चाइना के बीच में एक लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है जो दोनों के बीच के बॉर्डर्स को बाइफर्केट करती है, डिवाइड करती है, और उस डिवीजन के लिए और उस डिवीजन के अलॉन्ग विद दोनों कंट्रीज अभी तक पिछले सत्तर सालों का एक्सपीरियंस ये रहा है कि एक दूसरे की डिग्निटी का सम्मान करते हैं। एक जो इंडो चाइना वॉर था वही एक एक्सेप्शन था इस रेफरेंस को लेकर के। ठीक है, तो मोटे तौर पर आप सिर्फ ये बताइए कि भारत और चीन के बीच में एक, आ, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है और उस लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के दोनों तरफ के देश जो हैं वो एक दूसरे के साथ पीसफुली और अलग अलग मैकेनिज्म के माध्यम से विवादों को दूर करते रहे हैं। कोई बड़ा सीमा विवाद भारत और चीन का आ, केवल एक भारत चाइना वार को छोड़ करके नहीं हुआ है। बाकी सारे विवाद जैसे लास्ट ईयर का डोकलाम विवाद भी आप देखेंगे तो वो बाद में बातचीत के माध्यम से सॉल्व हुआ, वो युद्ध में कन्वर्ट नहीं हुआ। ठीक है, तो हम लोगों ने हमेशा एक मैकेनिज्म डेवलप कर रखा है कि जब भी कभी ऐसे विवाद होते हैं तो उन विवादों को हल करने के लिए एक मेथडोलॉजी, एक तरीका, एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म डेवलप कर लिया जाए। तो आप इंट्रोडक्शन में केवल इतना बताइए कि एक दोनों के बीच में सीमा है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, जिसके दोनों तरफ के देश अपनी शांति बनाए रखने के लिए इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म से काम करते रहे हैं। विवाद अक्सर होते रहे हैं, ऐसा नहीं है कि कभी विवाद नहीं हुए हैं, हालांकि ज़्यादातर विवाद बातचीत के माध्यम से सॉल्व किए जाते रहे हैं। तो ये है हमारा बेसिक इंट्रोडक्शन, जहां से हम चीज़ों के बारे में एक ब्रीफ इंसाइट बता देते हैं। अब आपको ये बताना है कि वर्तमान में भारत और चीन के बीच के जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं वो बेसिकली क्या हैं। ठीक है, तो अब भारत और चीन के बॉर्डर डिस्प्यूट्स के बारे में जब आपको बताना है तो आपको देखना होगा दो मेजर एरियाज, एक एरिया है और दूसरा एरिया है सिक्किम। इन दो एरियाज में मेजरली डिस्प्यूट है, इन दो एरियाज में मेजरली डिस्प्यूट है। और अगर हम इसको क्लियरली देखें तो एक लेक है जिसका नाम है प्यांगोंग सो लेक, ठीक है, प्यांगोंग सो लेक। और <clears throat> ये जो लेक है इसके साथ साथ ये लेक आपका लद्दाख में पड़ेगा और सिक्किम का जो एरिया है वो नाथुला पास के पास का एरिया है, ठीक है। तो नाथुला पास के पास के जगह का एरिया दोनों बॉर्डर का जो सिक्किम सेक्टर में पड़ेगा और लद्दाख का प्योंगयांग सो लेक का एरिया है, जहां पर दोनों जगहों पर विवाद की स्थिति बनी हुई है, ठीक है। अब क्या हुआ है कि चाइना, भारत का ये कहना है कि चाइना ने वहां पर मिलिट्री एक्टिविटीज बढ़ा दी हैं और विवाद क्या है कि दोनों देशों ने अपनी अपनी मिलिट्री एक्टिविटीज बढ़ा दी हैं। तो वास्तव में अब हमको दोनों देशों का वर्जन देखना होगा। तो अपनी इसी मेन बॉडी, आंसर की इसी मेन बॉडी में जहां पर आप बता रहे हैं कि विवाद क्या है, तो एक विवाद का एस्पेक्ट ये हो गया आपका और दूसरा विवाद का एस्पेक्ट ये हो गया, ठीक है। अब आपको ये बताना है कि ये जो दोनों विवाद के एस्पेक्ट हैं उनमें चाइना का वर्जन क्या है और इंडिया का वर्जन क्या है, ठीक है। तो चाइना ये कह रहा है कि इंडियन आर्मी जो है वो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को क्रॉस कर रही है, ठीक है, और साथ ही साथ सिक्किम और लद्दाख में एलएसी के स्टेटस को यूनिलेटरली चेंज करना चाहती है। चाइना का मानना है कि भारतीय सेना अपनी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को क्रॉस करते हुए एलएसी की स्थिति को बदलना चाहती है और इसीलिए ये विवाद हो रहा है, ये चाइना का कहना है, ठीक है। इंडिया का जबकि कहना यह है कि हमने हमेशा से पड़ोसी देशों के साथ संबंध बनाने में एक जिम्मेदार पड़ोसी की भूमिका निभाई है, एक रिस्पॉन्सिबल नेबर का हमने हमेशा रोल निभाया है और इसलिए हम कभी भी किसी की टेरिटरी में नहीं जाना चाहते, हम केवल रिटेलिएट कर रहे हैं, हम केवल अपना जवाब दे रहे हैं। क्योंकि चाइना ने अपनी सैनिक बढ़ा दिए, सेना पर आ, सीमा पर गश्ती बढ़ा दी, हथियार तैनात कर दिए, तो जवाब में हमें ये सब करना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये है आज की स्थिति और ये है वो स्थिति जिस पर विवाद चल रहा है।
अब आते हैं इस मुद्दे पर कि ये चीजें हुई ही क्यों, ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से इंडो चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट शुरू हो गया और चाइना ने दो जगहों पर तीन, दो तीन जगहों पर मुख्यतः अपनी सैन्य से उपस्थिति को बढ़ा दिया है, अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को बढ़ा दिया है। तो उसका बेसिक रीजन भी समझिए। उसका बेसिक रीजन ये है कि चीन और इंडिया के बीच में जो बेसिक क्लैश उत्पन्न हुआ वो हम देख रहे हैं पोस्ट कोविड एरा में, मतलब कोविड एरा कहें, अभी तो पोस्ट कोविड एरा कहना सही नहीं है, कोविड एरा में भारत ने दो तीन बड़े महत्वपूर्ण कदम उठाए। कोविड से पहले भी एक बड़ा कदम उठाया था, लेकिन कोविड एरा के कदम ज्यादा महत्वपूर्ण है। कोविड एरा में भारत ने सबसे पहले क्या किया, कोविड के दौर में क्या किया, एफडीआई रेगुलेशंस ले आए। एफडीआई रेगुलेशंस ले आए। अब ये जो एफडीआई रेगुलेशंस हैं, ये जो एफडीआई के नियमावलियां हैं, इनके अंतर्गत क्या हुआ, इनके अंतर्गत ये हुआ कि चाइनीज कंपनीज को इंडियन कंपनीज में इन्वेस्टमेंट और शेयर मार्केट में ट्रेडिंग के लिए रिस्ट्रिक्ट किया गया। ऑफिशियली ऐसा नहीं कह सकते कि चाइनीज को किया गया, फॉरेन इन्वेस्टमेंट को लेके ये रेगुलेशन था, ठीक है ना, लेकिन गवर्नमेंट से परमिशन लेनी थी हर चीज में, और गवर्नमेंट अगर परमिशन देती तो इसका जो हिडन ऑब्जेक्टिव यही था, क्योंकि अगर पूरे दुनिया की देश की कंपनीज डाउनफॉल की तरफ जा रही हैं और चाइना उन्हें खरीदने में आ जा रहा है, तो जाहिर सी बात है अननेसेसरी प्रेशर बन रहा था, मोनोपोलिस्टिक नेचर ऑफ मार्केट होने की संभावना भी थी। तो भारत ने एफडीआई रेगुलेशंस लाया, जिससे कंपनी, चाइनीज कंपनियों के, बड़ी-बड़ी कंपनियों के हित प्रभावित हुए। हम चाइना को इस चीज से काफी नाराजगी हुई, ठीक है। इसके साथ-साथ क्या हुआ, <clears throat> इसके साथ-साथ ये हुआ कि जो दूसरा बड़ा कदम भारत ने उठाया वो ये था कि भारत ने दौलत बेग ओल्डी, दौलत बेग ओल्डी में एक रोड बॉर्डर के पास ही, ठीक है, ओल्डी बॉर्डर के पास ही एक सड़क का निर्माण किया और अब उस सड़क का एक सब सेक्शन भी बना रहे हैं बॉर्डर के पास ही, ठीक है। तो क्या हुआ कि वहां पर भारत की प्रेजेंस बढ़ती चली जा रही है। अब ये भारत के लिए तो बढ़ना आ, मतलब एक बड़ा रीजन होता चला गया जो चाइना को अफेक्ट कर रहा था, क्योंकि चाइना की प्रेजेंस को चुनौती मिल रही थी, ठीक है। दूसरी बड़ी घटना, तीसरी बड़ी घटना क्या हुई, भारत के दो एमपी एक वर्चुअल सेरेमनी में पार्टिसिपेट करते हैं, जो सेरेमनी थी ताइवान के प्रेसिडेंट के पद संभालने की, ठीक है, शपथ ग्रहण का समारोह था। और उस समारोह में भारत के दो एमपी भी शामिल होते हैं, उनको शुभकामनाएँ वगैरह भी देते हैं, डेमोक्रेसी वगैरह की बात करते हैं। तो वास्तव में चाइना ने इसको वन चाइना पॉलिसी में फॉरेन हस्तक्षेप की तरह लिया और उसे लगा कि भारत इस स्थिति में जो दबाव बनाने की रणनीति है और उसके अपने जो देश हैं, अपने जो टेरिटोरियल एरियाज हैं, उसमें हस्तक्षेप कर रहा है। तो ये कुछ ऐसी घटनाएँ हुई जिन्होंने चाइना के ऊपर दबाव बनाया, ठीक है, कि चाइना को कोई ना कोई एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि चाइना हमेशा से एक एग्रेसिव नेशन रहा है, ठीक है। इन तीनों के साथ साथ एक और खास बात है जो बेसिकली साइकोलॉजिकल है, लेकिन स्ट्रेटेजिकल स्ट्रेटेजी में इसका बड़ा रोल होता है कि जब आप बहुत ज़्यादा फंस जाते हैं तो आपके पास एक जवाब होता है, वो होता है नेशनलिज्म का, राष्ट्रवाद का, ठीक है। तो चाइना क्या कर रहा है, चाइना अपने यहां नेशनलिस्ट थॉट्स को प्रमोट कर रहा है। कैसे कर रहा है? ये जो भारत और चाइना का विवाद है, उस विवाद में राष्ट्रवाद की भावना बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। क्यों की जा रही है, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोविड में चाइना पूरी तरीके से ग्लोबली घिर गया है। अब ऐसी स्थिति में मतलब एक बेसिक जो कॉन्सेप्ट लोगों के दिमाग में है कि कोविड यानी कि जो आपका <clears throat> ये कोरोना वायरस है, वो कोरोना वायरस वर्ल्ड में फैलने के लिए एक बड़ा जिम्मेदार कंट्री, एक बड़ा रीजन चाइना है, जिसने मिसलीड भी किया और जानकारियां भी नहीं दी, ठीक है। तो अब इन सब आरोपों से अपने यहाँ की असंतुष्टियों को छुपाने के लिए आप एक नया मुद्दा और राष्ट्रवाद का मुद्दा दे देते हैं। ये भी एक रीजन हो सकता है चाइना के एग्रेशन का जो वो बॉर्डर पे कर रहा है, ठीक है। तो आप इन चीजों के साथ बता सकते हैं कि चाइना ऐसा क्यों कर रहा होगा, उसके साथ साथ उसके रीजंस क्या हैं, ठीक है। तो ये हो गया चाइना का आ, क्यों कर रहा है चाइना अपने देश से हमारे देश में आ, हमारी सीमाओं के किनारे बार बार एग्रेशन की जो घटना है। अब इतना पोर्शन हो गया जब हमने बता दिया कि क्या है विवाद, क्यों है विवाद। अब हमें इस क्वेश्चन के सेकंड पार्ट पर आना होगा, जो कि ये बताता है कि सॉरी जो कि ये बताता है कि भारत की स्ट्रेटेजी क्या है इस इंडो चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट पे, इस समय भारत की रणनीति क्या है। तो इस वाले पोर्शन पर आते हैं, हम स्ट्रेटेजी की बात करते हैं।
ठीक है, तो अब देखिए भारत की स्ट्रेटेजी या रिस्पॉन्स की अगर हम बात करते हैं तो भारत के बारे में जब भी आप लिखना शुरू करेंगे तो हमेशा आप एक चीज का ध्यान रखेंगे कि हम लोग हमेशा विवाद का पीसफुल रेजोल्यूशन चाहते हैं। पीसफुल रेजोल्यूशन के लिए हम लोग हमेशा टॉक्स पर भरोसा करेंगे, जिसके लिए आप ट्रैक वन, ट्रैक टू या ट्रैक थ्री डिप्लोमेसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो हम हमेशा क्या करेंगे, पीसफुल रास्ता निकालने की बात करेंगे। हमारी रणनीति ये है कि हम चाइना से बात करें, चाइना से जो भी विवाद है उनको बातचीत के माध्यम से सुलझाएँ। इसके लिए हमने एक ऑफिशियल इंस्टीट्यूशनल सेटअप कर रखा है जहां पर हमारे अधिकारी, हमारे सैन्य अधिकारी उनके सैन्य अधिकारियों से बात करते हैं। ब्रिगेडियर लेवल की बैठक होती है जिसको हम कहते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ भारत ने जो दूसरी रणनीति अपनाई है, एक तो हम बातचीत के माध्यम से शांतिपूर्ण ढंग से प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं। हमारी जो इसी के साथ साथ दूसरी रणनीति है, वह रणनीति ये कह रही है कि जो राजनाथ सिंह हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने जो कहा, उन्होंने कहा कि हम अपनी सीमाओं की सॉवरेनिटी के साथ और डिग्निटी के साथ कोई समझौता नहीं करेंगे। मतलब हम अपने स्टैंड पर क्लियर हैं कि हम अपनी एरियाज में जो भी कर रहे हैं उसके लिए हम चाइना का कोई दबाव नहीं मानेंगे, लेकिन विवाद को हल करने के लिए हम पीसफुल तरीके से चीजों को आगे बढ़ाने का प्रयास करते रहेंगे। ठीक है, तो वास्तव में हमने इस विवाद के लिए अपने यहाँ दो तरीके की रणनीति बनाई है। हम लोग एक तरफ तो बात करने की कोशिश कर रहे हैं, चाइना से जो भी उनके ग्रीवांसेस हैं उनको दूर करने का प्रयास कर रहे हैं। दूसरी तरफ उसी के साथ साथ हम लोग क्या कर रहे हैं, उसी के साथ साथ हम लोग उनसे कह रहे हैं कि हम जहां पर हैं और जैसे हैं और जो कर रहे हैं उसे हम नहीं रोकेंगे, क्योंकि ये हमारा सॉवरन राइट है, ये हमारा संप्रभु अधिकार है, इस पर आप कुछ नहीं कर सकते। Is it clear? ठीक है, तो ये हो गया भारत का रिस्पॉन्स और रणनीति क्या है इस बॉर्डर सिचुएशन को लेकर के। इसके बाद अब आप आ जाइए कि ग्लोबल इंप्लीकेशंस और ग्लोबल इमेज को लेकर के क्या होगा। ठीक है, तो ग्लोबल इमेज को लेकर जब हम बात करते हैं तो ग्लोबल इमेज में सबसे पहले हमें जिस चीज को ध्यान देना है वो अलग-अलग एस्पेक्ट को हम ले लेते हैं। तो सबसे पहले जिस एस्पेक्ट को हम लेंगे वो एस्पेक्ट है इकोनॉमिक। ठीक है, तो सबसे पहला एस्पेक्ट क्या लेंगे, ग्लोबल इकोनॉमिक कंडीशंस।
वैश्विक आर्थिक स्थितियाँ। तो अब आप देखेंगे कि लगभग, और ये न्यूज़ आप लोग लगातार सुनते रहे हैं, लगातार न्यूज़ में रहा भी है कि ग्लोबली वर्ल्ड ऑर्गेनाइज हो रहा है अगेंस्ट चाइना, उनके चाइनीज़ प्रोडक्ट को लोग नहीं लेना चाह रहे हैं, चाइना से लोग अपनी कंपनियाँ वापस बुला रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि ग्लोबल इकोनॉमिक कंडीशंस वैरी करेंगी, चेंज होंगी, और उन चेंजिंग ग्लोबल सिचुएशंस में भारत एक एज की कंडीशन में है और चाइना एक डिसएडवांटेज पोजीशन में है, तो दोनों के बीच में क्लैश हो रहा है। और हम चूंकि पॉइंट नंबर टू एक डेमोक्रेटिक और वेलफेयरिस्टिक स्टेट हैं, जो कि वर्ल्ड में सॉफ्ट पावर के नाम से जाना जाते हैं, इसलिए हम अपनी कंडीशन को ज़्यादा जस्टिफाई कर सकते हैं, ज़्यादा अपनी तरफ झुका सकते हैं, उस इकोनॉमिक कंडीशंस को हम ज़्यादा अपनी तरफ झुका सकते हैं, हम ज़्यादा देशों से कांटेक्ट कर सकते हैं। डेमोक्रेसी पर लोगों का विश्वास है डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज़ का, हम उस आधार पर भी जा सकते हैं कि चूंकि हम कोई एग्रेशन नहीं करते, हमने कोई आक्रमण नहीं किया है आज तक, इसलिए हम किसी तरीके का उल्लंघन नहीं करते, और इस चीज़ का एडवांटेज हम आगे की फ्यूचर की इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी के एग्रीमेंट्स में यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इसको हम इस्तेमाल करते रह सकते हैं आगे के लिए भी। तो एक सॉफ्ट पावर वाला जो एस्पेक्ट है, उस एस्पेक्ट को भी हम इंक्लूड कर सकते हैं। इसके साथ साथ भारत ने, भारत बहुत सारे मल्टीलेटरल ऑर्गेनाइजेशंस का हिस्सा है, ठीक है, जिसमें बेसिकली जो इंडियन ओशन है उसके चारों तरफ के देशों से भी हमारे ठीक ठाक रिलेशंस हैं। बाकी इसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया, अगर आपने कल की न्यूज़ देखी होगी, समोसा डिप्लोमेसी हो रही है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, जापान, इन सब देशों से, इसराइल, बाकी देशों से भी हमारे अच्छे रिलेशंस चल रहे हैं। तो अपने इस ग्लोबल कंडीशन और पोजीशन का इस्तेमाल हम अगेंस्ट चाइना कर सकते हैं, उस पर प्रेशर डालने के लिए कर सकते हैं। तो ये हुआ क्वेश्चन का पूरा फ्रेमिंग। सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ी बात क्या है, अब इसके बाद आपको देना है कंक्लूजन। यहीं से आंसर खत्म होगा। कंक्लूजन यानी निष्कर्ष। कंक्लूजन देते समय आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि कंक्लूजन बैलेंस्ड होना चाहिए, बहुत ज़्यादा एग्रेशन नहीं होना चाहिए और फ्यूचरिस्टिक एंड पॉजिटिव होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन में हम सबसे पहले ध्यान रखेंगे कुछ चीज़ों को जिसको हम हमेशा इस्तेमाल करेंगे। जैसे चाइना को लेकर के हमारे रिलेशन को शुरुआत से ही हमने पंचशील का सिद्धांत फॉलो किया है। ठीक है, पीस मैनेजमेंट के लिए और बॉर्डर सिक्योरिटी के लिए हमने अलग-अलग इंस्टीट्यूशनल सेटअप्स किए हैं।
विवाद हो सकते हैं, विवाद होना बुरी चीज़ नहीं होती है। अगर विवाद हुए हैं तो उनको हल करने के नए तरीके और बेहतर तरीके अपनाए जाने चाहिए। विवाद को चाइनीज़ एम्बेसडर का ही कोट था कि असहमति को विवाद में ना बदला जाए, ठीक है, यानी कि जहाँ पर आप दूसरे से सहमत नहीं कर रहे हैं तो उसको बिना वजह का विवाद ना बनाया जाए। तो उस कोटेशन को भी हम यहाँ ले सकते हैं कि हम लोग आपसी जो असहमतियाँ बन रही हैं उनको हम विवाद के रूप में कन्वर्ट करके बड़ा ना बनाएँ, उनको उसी लेवल पर सॉल्व करने की कोशिश करें, क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी एशिया की सेंचुरी है और एशिया की सेंचुरी है तो दोनों देशों को मिलकर चलना होगा। That is all about this question and the framing of this question. इन सब चीज़ों को सुनते हुए अगर आप नोट करते चल रहे हैं छोटे-छोटे पॉइंट्स में, टिडबिट्स में, तब आप अपना आंसर फ्रेम कर सकते हैं। और जब आप अपना आंसर फ्रेम कर लें तो उसको एक बार ज़रूर दिखाएँ, जिससे आपको आइडिया लगेगा और मैं भी बता सकूंगा कि आपने उसको ठीक से समझा या नहीं समझा। ठीक है, तो ये इनिशिएटिव है, आप लोगों का फीडबैक बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लिए। कृपया सभी लोग फीडबैक ज़रूर दीजिए, क्योंकि इस तरह से आ, मैं प्रयास पहली बार कर रहा हूँ आप लोगों को आ, वीडियो के माध्यम से ये चीज़ देने के लिए। Thank you.